तो गुड मॉर्निंग, नमस्कार, मैं अनुराग दीक्षित हूं और आप सभी का स्वागत है Pathshala Railway Exams में। आप सोच रहे होंगे कि अचानक फिर से क्यों आन पड़े, तो सारे के जून के तो रिजल्ट आ ही चुके हैं, कट ऑफ बता ही चुके हैं, तो इनके आने का फिर से एक कारण क्या है? मेरे आने का कारण है मन में एक खुशी और उत्सुकता, क्योंकि आज मैं आपको यहाँ पर मिला रहा हूँ एक ऐसे बालक से, एक ऐसे बच्चे से जो कि रेलवे ग्रुप डी की तैयारी Pathshala Railway Exams के साथ काफ़ी दिनों से कर भी रहे थे और इनकी खुद की मेहनत इनके ज़्यादा साथ है। हम लोगों का जो हाथ रहेगा ये आपको खुद बता देंगे क्या हाथ है, किंचित है अथवा नहीं है, लेकिन इनकी संपूर्ण मेहनत इनके साथ रही है और इनका जो संपूर्ण मेहनत थी वो इनके रिजल्ट के रूप में आपको अभी दिखाई देगी। तो मैं, अ, यहाँ पर बुलाऊंगा भाई साहब को। भाई साहब आइए, और, अ, सबसे पहले तो अपना इंट्रोडक्शन और क्या आपने वो पढ़ाई करी है, कैसे पढ़ाई करी है, एक मोटिवेशन है आप इन सभी बच्चों के लिए जिनका सिलेक्शन थोड़ा सा चांसेस से रुक जाता है।
हम्म, हेलो, मेरा नाम शुभम मिश्रा है और मैं सेंट्रल मुंबई जोन से था। मेरे 71.66 नंबर है और मैंने सर के मैथ्स के जो वीडियो मैं देखता था, मैं उसको वीडियो देखने के बाद फिर एनालाइज करता था कि मैं उसमें कितने क्वेश्चन कर पाया, कितने क्वेश्चन नहीं कर पाया। मैं जितने क्वेश्चन नहीं कर पाता था मैं वो नोट डाउन करता था, एक रजिस्टर बना रखा था, वो नोट नोट डाउन करने के बाद मैं उसको कम से कम दो या तीन बार क्वेश्चन लगाता था। जब नया वीडियो फिर अपलोड होता था फिर मैं एनालाइज करता था कि मैं कितना कर पाया। इस तरह मैं अपने नोट्स बनाता था और एक वीक का पूरा करने के बाद मैं संडे को उस पूरा एक वीक का जितना था वह पूरा दोबारा उसको रिपीट करता था। इस तरह से मैथ को फॉलो करता था मैं।
पढ़ाई की सही स्ट्रेटजी ये है, डेली क्लास पढ़ना, डेली एनालाइज करना कि अभी भी आप में या हम में क्या कमी है, उसका नोट्स बनाना और उसके बाद वीकेंड पे यानी संडे को शुभम ये करते थे कि ये संडे के संडे पूरे वीक में कौन से क्वेश्चन पर इनकी कमांड सही नहीं हो पा रही है, इस पर ये वर्कआउट करते थे। और मुंबई सेंट्रल जोन से थे, रॉ मार्क्स इनके 71 पॉइंट कुछ हैं और अगर कट ऑफ की बात की जाए तो कट ऑफ कितना गया है, 55 के आसपास, 55 के,
जी। फोर्टी नंबर, फोर्टी नंबर गया ई डब्ल्यू एस का एंड जनरल का सिक्सटी फोर।
अच्छा ई डब्ल्यू एस, तो 40 नंबर ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ गया है।
जी।
भाई साहब शुभम मिश्रा जी के नंबर हैं 71 रॉ मार्क्स, कट ऑफ से 31 नंबर जाना, तो ये ऐसे ही कोई शुभम मिश्रा नहीं बन जाता है, उसके लिए करनी पड़ती है मेहनत ताबड़तोड़। शुभम, एक सवाल थोड़ा सा छोटा सा और पूछूंगा कि आप अगर सिर्फ ग्रुप डी में फोकस थे तो, अ, ग्रुप डी की तैयारी के लिए आप लगभग रोजाना कितनी देर किस किस सब्जेक्ट को देते थे और ये कैसे आपने डिवीज़न किया था, कैसे डिवाइड किया था कि इतना समय हमें इस सब्जेक्ट को देना है, इतना इस सब्जेक्ट को देना है?
सर मैथ्स और साइंस में मैंने ज़्यादा फोकस किया था।
मैथ्स और साइंस पर।
मैथ्स और साइंस में, क्योंकि ये दोनों जो होते हैं ना, साइंस जो था वो श्योर था कि डिफ़िकल्ट आने वाली थी, क्योंकि साइंस का पैटर्न इस बार बहुत अच्छा आने वाला था, तो मैंने इन दोनों को ज़्यादा फोकस किया था।
हम्म, हम्म, हम्म।
बाकी रीजनिंग में लगाता था, रीजनिंग डेली लगाता था, तीस क्वेश्चन मैं डेली लगाता था रीजनिंग के।
रीजनिंग के
जी, एक पे, एक पूरा सेट तीस क्वेश्चन का मैं डेली लगाता था। और उसके बाद फिर जीके था, जीके मैंने जीके सर बहुत ज़्यादा नहीं फोकस किया था, नहीं किया था, क्योंकि मेरे जीके में कभी भी नंबर सही नहीं आते थे।
फोकस नहीं किया।
जीके पर फोकस ना करने के बाद भी बाकी बचे तीन सब्जेक्ट के माध्यम से सौ में इकहत्तर नंबर प्राप्त करना छोटी बात नहीं है, ये आप सब लोग समझ रहे हो। अच्छा, अगर इनके टोटल आवर्स को देखा जाए कि ये डेली कितने आवर्स अपनी पढ़ाई को दे रहे थे, तो शुभम मैं ये मान के चल सकता हूँ कि आप डेली छः सात घंटे, पाँच छः घंटे आराम से दे लेते होंगे। पाँच छः घंटे डेली पढ़ाई करना, और उस समय आप अपने फ़ोन को अपने पास में रखते थे या ऑफ करके रख देते थे?
जितना वीडियो देखता था वो उतना यूज़ करता था, बाकी थोड़ा बहुत कुछ नेट वेट से कुछ सर्च करना है, करंट अफेयर देखनी है, मैं लैपटॉप का ज़्यादा यूज़ करता हूँ।
मतलब फ़ोन का यूज़ सिर्फ नेट पर अपनी चीज़ों को सर्च करने के लिए, अपने कंटेंट को ही देखने के लिए करते थे, अन्य किसी चीज़ के लिए नहीं करते थे। अब बताइए कि इनके सिलेक्शन को कौन रोक पाएगा? मैं ये या रेलवे के किसी भी अधिकारी में इतनी क्षमता है कि इनके सिलेक्शन को रोक के दिखा ले।
छोटी सी एक बात बोलूँगा मैं मैं मेरा ग्वालियर सेंटर पड़ा था, मैं एग्ज़ाम देने गया था।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
जब मैं बाहर एग्ज़ाम सेंटर से निकला था तो ऑटो में दो तीन लड़के बैठे हुए थे, तो उन्होंने बोला कि ये क्वेश्चन आपस में डिस्कस कर रहे थे, इसका क्या आंसर, ये कैसे किया।
ग्वालियर। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
मैंने बोला कि इसका ये ऐसे आया था, इसका वैसे आया था। तो एक लड़का पीछे बैठा था, उसने बोला रेलवे पाठशाला से पढ़ते थे क्या?
हम्म।
<laughs> मैंने मैंने बोला हाँ मैं उसी से पढ़ता था। तो वो बोलता मैं भी उसी को फॉलो करता था।
तो
मतलब क्वेश्चन सुन के लड़का अंदाज़ा लगा ले रहा था कि मतलब इस चैनल को फॉलो करते थे तुम।
और कहीं ना कहीं मुझे इस बात की बहुत प्रसन्नता है कि मैथ्स जो Pathshala Railway Exams में पढ़ाई गई उसका बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता है, और प्रसन्नता वाकई में इस वक्त इतनी है, इतनी है कि मैं उसको शब्दों में बयां करूं तो नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि ये मेरे बस की बात है नहीं। तो बस मैं कहना ये चाहता हूं कि अगर बनना है शुभम मिश्रा तो करनी पड़ेगी मेहनत, लगातार दृढ़ता के साथ जूझना पड़ता है, डेली मेहनत करनी पड़ती है, ऐसे ही कोई शुभम नहीं बन जाता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद शुभम आपका भी लगातार पढ़ाई करने के लिए और हमें और अपने माँ-बाप को प्राउड फील कराने के लिए कि आप सेलेक्ट हुए।
जी।
बहुत बहुत शुभम धन्यवाद।
Thank you sir.